एशियाई खेल Asian Games 2022। दोस्तों यहाँ पर हम लोग अभी बात करेंगे Asian Games 2022 के बारे में, और यह current affairs भी है, साथ ही साथ ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि इसके बारे में भी जानकारी को हम लोगों को देखना है। तो अभी हम लोग यहाँ पर Asian Games 2022 के बारे में ही बात करेंगे। तो दोस्तों अभी जो है वो साल चल रहा है 2023, लेकिन यह 2022 वाला एशियन गेम्स के बारे में ही है यहाँ पे जो जानकारी है। और यहाँ से जहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना है वो मैंने आप लोगों को लगभग बता ही दिया है। तो चलिए हम लोग एक एक करके सारी चीज़ों को देखते हैं और समझते हैं कि एशियाई गेम्स 2022 में क्या-क्या हुआ है और क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर हमें ध्यान में रखनी है। तो Asian Games 2022 जो कि है Hangzhou, तो ये Hangzhou जो कि है चीन में, तो यहीं पर खेला गया है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये एडिशन कितना रहा, तो यह नाइनटीन्थ एडिशन रहा, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उन्नीसवां संस्करण था यह एशियाई खेल यानी कि Asian Games 2022 का। ये जो है एशियाई खेल कब से शुरू हुआ है, तो यह हुआ है उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन से हुआ है, न्यू दिल्ली इंडिया। यानी सबसे पहले जो है एशियाई खेल का जो आयोजन हुआ था वह भारत में हुआ था, और यह कब हुआ था, तो यह 1951 में हुआ था। तो ये दोनों जानकारी को भी आप लोगों को ध्यान रखना है। अब यह एशियाई खेल 2022 जो कहाँ हुआ, यह हुआ Hangzhou चीन में। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, जो आयोजन जिस देश में हुआ वह है चीन में, और जगह का नाम है Hangzhou. तो ये आप लोग याद रखेंगे। अब देखते हैं हम लोग आगे, ये कब से कब हुआ, तो ये 23 सितंबर 2023 से लेकर के 8 अक्टूबर 2023 तक हुआ। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। आगे देखते हैं अब हम लोग कुल देश की बात करते हैं, तो यहाँ पर जो है 45 यानी कि 45 देशों ने ये जो है एशियाई गेम्स 2022 में पार्टिसिपेट किए, भाग लिए। और यहाँ पे इवेंट कितने हुए, तो यहाँ पे इवेंट हुए चार सौ इक्यासी, जो कि 40 स्पोर्ट्स में यानी कि 40 खेलों में टोटल चार सौ इक्यासी इवेंट हुए Asian Games 2022 में। तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। एक अब दोस्तों यहाँ पे जो है इम्पोर्टेंट हो जाता है कि मैस्कट क्या है। तो यहाँ पे जो है मैस्कट, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैस्कट है थ्री रोबोट कैरेक्टर। तो ये जो है थ्री रोबोट कैरेक्टर के साथ साथ यहाँ पे जो है मैस्कट को दिया गया था। तो पहला जो है वह है कोंग कोंग, दूसरा है लियान लिन, तीसरा है चेन चेन। तो ये तीनों जो है रोबोट कैरेक्टर हैं और यही है मैस्कट। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैस्कट है जो थ्री रोबोट कैरेक्टर उसका कोंग कोंग, लियान लियन, चेन चेन, ये तीनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ध्यान रख सकते हैं। आगे देखते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वज वाहक हरमनप्रीत सिंह जो कि हॉकी टीम के कप्तान है और लवलीना बोरगोहेन जो कि भारतीय बॉक्सर है, तो इनके द्वारा ही उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक के रूप में इन्होंने शुरू किए थे। तो देखिए हरमनप्रीत सिंह जो है हॉकी टीम के कप्तान है और साथ साथ लवलीना बोरगोहेन जो कि बॉक्सर है, भारतीय बॉक्सर, तो इनके द्वारा ही ध्वजवाहक यहाँ पर किया गया था, वो भी उद्घाटन समारोह में। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों नामों को भी आप लोगों को याद रख लेना है। दोस्तों पदक तालिका की बात करते हैं तो पदक तालिका में क्या क्या हुआ इसको देखते हैं। Medal tally की बात करते हैं तो चीन जो है वह एक सौ सत्तासी गोल्ड मेडल के साथ तीन सौ बिरासी टोटल पदकों के साथ में शीर्ष पर रहा, यानी कि फर्स्ट नंबर पर जो है वह चीन रहा और वो भी एक सौ सत्तासी, one eighty seven gold medal, और टोटल अगर देखा जाए तो यह है थ्री एट्टी टू। तो इस प्रकार से चीन जो है पहले नंबर पर रहा। दूसरे नंबर पर कौन रहा? तो दूसरे नंबर पर जो है जापान रहा, जो कि सैंतालीस गोल्ड मेडल के साथ में टोटल एक सौ छियासी पदक के साथ में दूसरे स्थान पर रहा। तो आप लोग देख रहे हैं कि जो है जापान जो है फोर्टी सेवन गोल्ड मेडल और टोटल की अगर बात करते हैं तो, तो one eighty six total medal के साथ साथ ये सेकेंड स्थान पर रहा जापान। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तीसरे नंबर पर कौन रहा तो इसको देखते हैं तो रिपब्लिक ऑफ कोरिया 36 गोल्ड मेडल के साथ साथ 190 पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि जो है कोरिया जो है 36 गोल्ड मेडल हासिल किए और अगर कुल पदक देखा जाए तो वह है 190 यानी कि 190 पदकों के साथ साथ ये थर्ड प्लेस पर रहा। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। अब बात करते हैं भारत का, तो भारत कितने स्थान पर रहा था तो इसको भी देख लेते हैं। तो भारत जो है 28 गोल्ड मेडल के साथ साथ टोटल 107 पदकों के साथ चौथे स्थान पर रहा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है Asian Games 2022 में भारत जो है फोर्थ प्लेस पर रहा और वह 28 गोल्ड मेडल प्राप्त किए भारतीयों ने और साथ साथ टोटल अगर मेडल्स की बात करते हैं तो यह 107 मेडल और फोर्थ प्लेस पे इस गेम्स में रहा भारत। तो ये आप लोगों को याद रखना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कितने स्थान पर रहा, या तो फिर टोटल मेडल कितने पाए इसको भी पूछ सकता है, या तो फिर ये भी पूछ सकता है कि कितने गोल्ड मेडल भारत प्राप्त किए थे Asian Games 2022 में, ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब हम लोग बात करते हैं कि इस जो एशियाई खेल 2022 में है उसमें भारत की स्थिति क्या है, चाहे भारत ने क्या किया, क्या क्या जीता इसमें, उन सब सारी चीज़ों को भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है टोटल सदस्य की बात करते हैं तो यहाँ पे है 655, यानी कि भारतीय दल में जो है एथलीट और खिलाड़ी मिलकर के थे 655 खिलाड़ी थे, जो कि विभिन्न प्रकार के खेल प्रतियोगिताओं के लिए यहाँ पर शामिल हुए थे Asian Games में। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हैं, 655 जो कि एथलीट और खिलाड़ी हैं, तो एशियाई खेल 2022 में भारत की ओर से पार्टिसिपेट करने वाले थे। अब यहाँ पर भारतीय खिलाड़ी और एथलीटों ने shooting, rowing, cricket, sailing, equestrian, wushu, tennis, squash, athletics, golf, boxing, badminton, roller skating, table tennis, canoe sprint, archery, wrestling, सेपाक्ट्रो, ब्रिज, हॉकी, कबड्डी और चेस, इतने खेलों पर इन्होंने पदक जीता है। यानी कि भारत ने इतने सारे खेलों में पदक जीते हैं भारत के एथलीट और भारतीय टीम ने। आप लोग इस प्रकार से ध्यान रख सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर भारत ने गोल्ड 28 प्राप्त किए, सिल्वर जो है 38 और ब्रॉन्ज जो है 41। तो गोल्ड मेडल 28, सिल्वर मेडल 38, ब्रॉन्ज मेडल 41। तो ये मेडल प्राप्त किए भारतीयों ने या भारतीय टीम ने, और टोटल इस प्रकार से 107 मेडल भारत प्राप्त किया और चौथे स्थान पर रहा था। ये तो अभी आप लोगों को जान ही गए होंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है, देखिए टोटल 107 मेडल है, जिसमें से गोल्ड मेडल 28 को है, सिल्वर मेडल 38 और ब्रॉन्ज मेडल 41। तो आप लोग याद रखेंगे। सबसे पहले तो इतने सारे जो है मेडल आए हैं तो हमारे जो है एथलीट जो खिलाड़ी हैं उन सबों को बधाई, बहुत बहुत बधाई। और इनके जो है आगे के जो भविष्य है उनके लिए भी शुभकामनाएं है कि इसी प्रकार से ये अन्य खेलों में भी और प्रतियोगिताओं में भी इसी प्रकार से मेडल जीते। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे और थोड़ा सा आगे देख लेते हैं, जो कि इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा मेडल अगर किसी खेल में मिला है तो वह है एथलेटिक्स में, और टोटल कितना मिला तो 29। यहाँ पर अगर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एशियन गेम्स में सबसे ज़्यादा मेडल भारतीयों को या भारत को किस में मिला तो वो मिला है एथलेटिक्स में, और कितना मिला है तो यह है 29 को, उनतीस को मिला है। इसमें से गोल्ड है 6, सिल्वर है 14 और ब्रॉन्ज है 9। तो आप लोग इसको भी ध्यान रख रख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो मेडल मिला है एथलेटिक्स में मिला है टोटल उनतीस को, इसमें गोल्ड है छः, सिल्वर चौदह और ब्रॉन्ज है नाइन। इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दूसरा सबसे ज़्यादा मेडल हम लोग देख देख सकते हैं यहाँ पर वह मिला है शूटिंग में, जो कि बाईस पदक मिला हुआ है टोटल, और इसमें से गोल्ड मेडल जो है सेवन, सिल्वर है नाइन और ब्रॉन्ज है सिक्स। तो आप लोग ध्यान रख सकते हैं कि दूसरा सबसे ज़्यादा मेडल जो जीता है भारतीयों ने शूटिंग में टोटल बाईस को, इसमें से gold medal seven, silver medal nine और ब्रॉन्ज मेडल सिक्स। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं अगर गोल्ड मेडल की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जो है वो किस खेल में मिला है तो वो मिला है शूटिंग में, जो कि टोटल नाइन गोल्ड मिला है। तो ये भी आप लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे ज़्यादा पूछा जा सकता है कि कौन सा खेल में गोल्ड मेडल जीता है तो वह है शूटिंग के खेल में, यानी शूटिंग स्पर्धा में भारतीयों को मिला है। दूसरा सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसमें मिला है तो वो मिला है एथलेटिक्स में, तो ये छः गोल्ड मिला है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो ये जो है चारों के चारों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखेंगे, थोड़ा सा ध्यान दे करके इसको देखेंगे। सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जो मिला है वो शूटिंग में मिला है नाइन गोल्ड, और दूसरा सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल मिला है वो एथलेटिक्स में सिक्स गोल्ड। दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ जो है गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों के बारे में ही और भारतीय टीम के बारे में ही बताऊंगा। और जो ब्रॉन्ज मेडल और सिल्वर मेडल जो है वो भी जीते हैं भारतीयों ने इसी प्रकार से, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ गोल्ड मेडल जीतने वाले भारतीय खिलाड़ी और भारतीय टीम के बारे में ही बताता हूँ। ब्रॉन्ज मेडल और सिल्वर मेडल जितने भी खिलाड़ी जीते हैं उनको भी बहुत बहुत बधाई है। तो चलिए अभी हम लोग केवल देखते हैं यहाँ पे गोल्ड मेडल जो कि जीते हैं खिलाड़ी और भारतीय टीम, इसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले तो गोल्ड मेडल जो जीता है वह है यहाँ पे हॉकी टीम ने। तो हॉकी टीम के द्वारा मेंस हॉकी टीम यह गोल्ड मेडल जीते हैं। इसके अलावा में कबड्डी की बात करते हैं तो कबड्डी में भी मेंस कबड्डी और वोमेंस कबड्डी, यानी कि कबड्डी में दोनों ही हमारे भारतीय टीमों ने जीता है, महिला में भी और पुरुषों ने भी जीता है। तो हॉकी में मिला है, साथ में कबड्डी के दोनों इवेंट में मिले हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना है। इसके अलावा में अगर हम लोग बात करें क्रिकेट में, तो क्रिकेट में भी मेंस क्रिकेट टीम को साथ साथ वोमेंस क्रिकेट टीम को दोनों को ही क्रिकेट में गोल्ड मेडल मिला है। तो ये भी आप लोग याद करेंगे कि इन्होंने जीत लिए हैं, इस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों टेनिस के जो है मिक्स्ड डबल का खेल हुआ था, उसमें कौन कौन जीते हैं, तो उसमें रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले, इनकी जोड़ी ने मिक्स्ड डबल टेनिस में गोल्ड मेडल भारत को दिला है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तो इस प्रकार से आप लोग देख रहे हैं कि जो है गोल्ड मेडल से रिलेटेड है यहाँ पर। अब बात करते हैं इक्वेस्ट्रियन में टीम ड्रेसेस में, इसमें इंडियन टीम ने यह गोल्ड मेडल जीत लिया है। ये भी आप लोग याद रखेंगे, इक्वेस्ट्रियन टीम ड्रेसेस में इंडियन टीम ने जीता है यह। अब यहाँ पर देखते हैं बैडमिंटन में, तो दोस्तों बैडमिंटन का जो है मेंस डबल में चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रांकी रेड्डी, इन दोनों की जोड़ी ने बैडमिंटन का मेंस डबल का खिताब जीत करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया, साथ साथ भारत का नाम को रोशन किया। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, बैडमिंटन मेंस डबल में चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रांकी रेड्डी ने गोल्ड जीता है। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों आर्चरी में, दोस्तों यहाँ पे आर्चरी के बारे में पूरी की तरह से है। तो आर्चरी में देखिए मेंस कंपाउंड इंडिविजुअल में कौन जीता है, तो ओजस प्रवीण देवताले ने आर्चरी का मेंस कंपाउंड इंडिविजुअल जीता है। साथ साथ आर्चरी में ही अगर बात करते हैं तो वोमेन्स कंपाउंड इंडिविजुअल में कौन जीते हैं, तो इसमें जीते हैं ज्योति सुरेखा वेन्नम। तो ये जो है वोमेन्स कंपाउंड इंडिविजुअल में जीते हैं गोल्ड मेडल। आर्चरी की ही बात करते हैं तो मेंस कंपाउंड टीम में बात करते हैं तो इसमें इंडिया विजयी रहा। साथ साथ आर्चरी का वोमेन्स कंपाउंड टीम में भी बात करते हैं तो इसमें भी इंडिया ही विजयी रहा। और आर्चरी का जो मिक्स्ड टीम कंपाउंड में भी बात करते हैं तो इसमें भी इंडिया ही विजयी रहा। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि जो है आर्चरी में यहाँ पर इस प्रकार से गोल्ड मेडल जीत लिया भारत ने। मेंस कंपाउंड इंडिविजुअल में है Ojas Praveen Deotale, women's compound individual में है Jyothi Surekha Vennam, archery men's compound team में इंडिया, वोमेन्स कंपाउंड टीम में इंडिया और मिक्स्ड टीम कंपाउंड में भी इंडिया, यानी कि भारत के द्वारा इतने सारे गोल्ड मेडल आर्चरी में जीते गए हैं। आप लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे।
आगे बात करते हैं तो दोस्तों, तो स्क्वैश की बात करते हैं तो स्क्वैश के मिक्स्ड डबल में दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू, इनकी जोड़ी ने स्क्वैश के मिक्स्ड डबल में गोल्ड मेडल जीता। ये भी आप लोग याद रखेंगे। स्क्वैश में ही अगर बात करते हैं तो मेंस टीम इंडिया के द्वारा भी गोल्ड मेडल जीता गया है। तो स्क्वैश के खेल में भी भारतीयों की ओर से गोल्ड मेडल जीता गया है, आप लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि स्क्वैश में है मिक्स्ड डबल में दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने स्क्वैश में जीता है और साथ साथ में मेंस टीम इंडिया ने भी स्क्वैश जीता है। अब बात करते हैं एथलेटिक्स में, जो कि इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं। तो एथलेटिक्स में मेंस जेवलिन थ्रो में जो है गोल्ड मेडल बने हमारे गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो मेंस जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा जीते हैं। साथ साथ वोमेन्स जेवलिन थ्रो में अन्नू रानी, तो अन्नू रानी के द्वारा भी गोल्ड मेडल जीता गया है यहाँ पे जेवलिन में, आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये सब सारे जो इवेंट थे वो एथलेटिक्स में थे, तो आप लोगों को याद रखना है। अन्नू रानी ने भी गोल्ड मेडल जीता है। साथ साथ एथलेटिक्स में ही बात करें तो वोमेन्स 500 मीटर में पारुल चौधरी ने भी गोल्ड मेडल दिलाया है भारत को, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। पारुल चौधरी के द्वारा 500 मीटर में भी गोल्ड मेडल जीता है। एथलेटिक्स में ही बात करते हैं तो मेंस शॉटपुट में, तो मेंस शॉटपुट में कौन जीते हैं? तो ताजिंदर पाल सिंह तूर, तो ताजिंदर पाल सिंह तूर के द्वारा भी गोल्ड मेडल दिलाया गया भारत को। एथलेटिक्स में ही बात करते हैं तो 300 मीटर स्टीपल चेज में अविनाश सावले, अविनाश सावले के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया, तो ये आप लोग याद रखेंगे। तो इस प्रकार देख रहे हैं कि एथलेटिक्स में मेंस 300 मीटर स्टीपल चेज में अविनाश सावले ने गोल्ड दिलाया। साथ साथ मेंस शॉटपुट में अगर बात करते हैं तो उसमें है ताजिंदर पाल सिंह तूर के द्वारा दिलाया गया। वोमेन्स 500 मीटर में पारुल चौधरी के द्वारा दिलाया गया। वोमेन्स जेवलिन थ्रो में अनु रानी के द्वारा गोल्ड दिलाया गया और साथ ही साथ मेंस जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया या भारत को गोल्ड मेडल दिलाया गया। तो ये सब जो थे वो एथलेटिक्स में हमें गोल्ड मेडल मिला था। अब हम लोग बात करते हैं शूटिंग में, जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे खुशी की बात है कि शूटिंग में भी हम लोगों को यहाँ पर गोल्ड मेडल मिला है। तो शूटिंग में बात करते हैं तो मेंस ट्रैप टीम के द्वारा गोल्ड जीता गया, साथ साथ वोमेन्स ट्रैप टीम के द्वारा भी गोल्ड जीता गया शूटिंग के खेल में या शूटिंग के इवेंट में। तो ये देखेंगे शूटिंग में मेंस ट्रैप टीम और वोमेन्स ट्रैप टीम दोनों ने ही गोल्ड दिलाया है। अब हम लोग देखते हैं तो शूटिंग वोमेन्स 25 मीटर पिस्टल में मनु भाकर और उनकी टीम के द्वारा यह वोमेन्स 25 मीटर पिस्टल जीता गया गोल्ड मेडल, तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। शूटिंग में ही बात करते हैं तो men's 10 metre air rifle, 10 metre air rifle में भारतीय टीम को ही गोल्ड मेडल मिला, ये भी आप लोग याद रखेंगे। 10 मीटर एयर राइफल में इंडिया ही गोल्ड मेडल जीता है। यहाँ पर और देखते हैं शूटिंग में ही women's ten metre air pistol, यहाँ पे टेन मीटर एयर पिस्टल में कौन जीता है तो पलक गुलिया, तो पलक गुलिया के द्वारा गोल्ड मेडल दिलाया गया, ये आप लोग याद रखेंगे वोमेन्स टेन मीटर एयर पिस्टल में। वोमेन्स फिफ्टी मीटर राइफल में अब बात करते हैं तो इसमें सिफ्ट सामरा के द्वारा गोल्ड मेडल दिलाया गया, तो सिफ्ट सामरा ने है जो है वोमेन्स फिफ्टी मीटर राइफल में गोल्ड दिलाया है। शूटिंग की ही बात करते हैं तो यहाँ पर fifty metre rifle three position team में, तो यहाँ पे थ्री पोजीशन टीम में फिफ्टी मीटर राइफल में भारतीय टीम की ओर से गोल्ड जीता गया, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। इसी प्रकार से शूटिंग में ही बात करते हैं तो men's ten metre air pistol में इंडिया ने ही गोल्ड मेडल जीता। तो आप लोग देख रहे हैं कि शूटिंग में भी कितने सारे गोल्ड मेडल जीते गए भारतीयों की ओर से। तो देखिए men's ten metre air pistol में इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है गोल्ड मेडल की जो संख्या थी वह ट्वेंटी एट थी, जो कि मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया। तो यहाँ पे भी देख रहे हैं कि नंबर जो दिया गया वह भी ट्वेंटी एट। तो इस प्रकार से आप लोग देख रहे हैं जो कि गोल्ड मेडल दिलाए गए हैं इंडिविजुअली और टीम की ओर से। तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया जो कि ट्वेंटी एट गोल्ड मेडल भारत को मिला है। अब देखते हैं थोड़ा दोस्तों, इन सब पदकों के अलावा भारतीय टीमों और खिलाड़ियों ने सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल भी जीते हैं। तो दोस्तों गोल्ड के अलावा में यहाँ पे ब्रॉन्ज और सिल्वर भी जीते गए हैं, और जितने भी खिलाड़ी हैं जो कि सिल्वर मेडल जीते हैं और ब्रॉन्ज मेडल भी जीते हैं वे लोगों को भी बहुत बहुत बधाई, साथ साथ पूरे भारतीय दल को भी बधाई जो कि इतने सालों के बाद में बहुत ही असाधारण प्रदर्शन करते हुए एक सौ से ज़्यादा पदक जीते हैं। तो सभी खिलाड़ियों को बधाई हो। अब दोस्तों एशियाई खेलों के अब तक के इतिहास में पहली बार एक सौ मेडल अपने नाम किया भारत ने, जो कि एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है और गर्व करने वाला है। तो दोस्तों यह जो है अभी तक यानी कि उन्नीस जो एडिशन हुआ, इससे पहले यानी अठारह एडिशन तक भारत कभी भी एक सौ मेडल नहीं ला पाया था, लेकिन इस बार एक सौ मेडल लाया है उन्नीसवां एडिशन में। तो आप लोग देख रहे हैं कि यह पहली बार है जो कि एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है और पूरे भारतीयों को गर्व करने वाला है। तो ये भारत पहली बार एक सौ मेडल को अपने नाम किया है, यानी कि एक सौ मेडल साथ साथ में और कुछ मेडल यहाँ पे ज़्यादा लाए हैं। तो आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है। अब दोस्तों हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं आगे क्या होने वाला है। तो आगे जो आएगा नेक्स्ट एशियन गेम्स वह होगा नागोया, जो कि दो हज़ार छब्बीस में होगा, जापान में होगा। तो ये आप लोगों को भी ध्यान रखना है कि अगला जो है एशियन गेम्स होगा वह नागोया जापान में होगा, और ये कब होगा तो यह दो हज़ार छब्बीस में होगा। तो ये आप लोग याद रखेंगे। आगे आने वाला एशियाई खेल जो है वो नागोया दो हज़ार छब्बीस में होगा, जापान में होगा। तो इतनी सारी जानकारी को आप लोगों को ध्यान रखना है। तो दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया किस प्रकार से कि भारतीय टीम जो है वह 107 मेडल के साथ साथ फोर्थ प्लेस पर रहा। तो दोस्तों यह जो है गोल्ड मेडल के बारे में जो टीम थी और जो इंडिविजुअल थे उनके बारे में मैंने बता दिया। इनके अलावा में जो कि सिल्वर मेडलिस्ट हैं और ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं उनके नामों को भी आप लोगों को थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ से जानकारी को ध्यान रख करके याद कर लेनी है, हो सकता है वहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है एशियाई खेल 2022 के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। तो यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बनने की संभावना थी वो मैंने लगभग आप लोगों को बता दिया। हो सकता है आपके एग्जामों में पूछे जाएँ आने वाले, तो आप लोग यहाँ से आसानी से बना सकते हैं।